आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Refer to the given dichotomous key and select the incorrect statement. यहाँ पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है कौन सा है। फर्स्ट की बोल रहा है plant undergoes vegetative propagation. Vegetative propagation का होता है मतलब होता है कि जब प्लांट रिप्रोड्यूस करता है by one of its part, जैसे या तो stem से रिप्रोड्यूस करता है या फिर अपने लीव्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करता है या फिर रूट्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करता है, बट सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं देखने को मिलता, उसको बोलते हैं vegetative propagation. उसके लिए हमें जाना है सेकंड पे। सेकंड पे बोला कि vegetative propagation यहाँ पे देखने को मिलती है बाय stem एंड वो प्लांट है पी। यहाँ पे पी बताया है cornea that propagates through offset which is correct. तो पी को जो यहाँ पे कॉर्निया बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। ऑफसेट्स क्या होता है? ऑफसेट्स का एग्जाम्पल हो गया, सपोज ये लीफ है एंड ये इसकी stem है, ये stem ऐसे हॉरिजॉन्टली ग्रो करती है parallel to the soil, soil के पैरेलल में ग्रो करती है, आगे फिर ये दोबारा एक प्लांट को बर्थ देती है, फिर आगे एक और प्लांट बनता है। तो ये जो होती है, ये जो इसकी stem होती है, इसी stem को बोला जाता है ऑफसेट, यही होती है ऑफसेट। नेक्स्ट में बोला गया है द vegetative propagation ही होता है बट प्लांट प्रोपेगेट करता है बाय लीफ। नेक्स्ट यहाँ पे क्यू के लिए जो ये प्लांट क्यू है, क्यू के लिए बोला है कि ये ब्रायोफाइलम हो सकता है विच इज करेक्ट। ब्रायोफाइलम की जो लीव्स होती है इसके यहाँ पे कोने में से छोटे-छोटे प्रोपेग्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। ये प्रोपेग्यूल्स जब नीचे जर, नीचे गिरते हैं तो नीचे गिर करके ये जर्मिनेट कर जाते हैं एंड ऐसे करके न्यू प्लांट बन जाता है। तो ब्रायोफाइलम का भी एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट बोला गया सीड्स जो होते हैं, सॉरी ये जो फर्स्ट का बी पार्ट है वो बोला गया प्लांट अंडरगो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी इन प्लांट्स में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलती है। And then go to three, three पे जाकर के देखने को मिलता है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते हैं, इनके सीड्स डिस्पर्स होते हैं through abiotic agents. Abiotic agents का मतलब होता है non living agents. Non living का मतलब हो गया मोस्टली विंड या फिर वाटर। इसके लिए बोला है गो टू फोर्थ। फोर्थ पे यहाँ पे बोला गया कि इसके सीड डिस्पर्स होते हैं थ्रू विंड एंड वो है एस। विंड के थ्रू जो एस यहाँ पे बोला गया सबसे पहले आता है बाल्सम। तो यहाँ पे बाल्सम इनकरेक्ट है। बाल्सम जो होता है इसके सीड्स होते हैं बाय एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजिव मेथड से इसके सीड्स डिस्पर्स होते हैं, ये विंड के थ्रू नहीं होते। एंड नेक्स्ट में लिखा है डेंडेलायन, डेंडेलायन के तो विंड के थ्रू ही होते हैं सीड्स डिस्पर्स, तो ये करेक्ट है। नेक्स्ट बोला गया है seeds are disperse through water, और वाटर के लिए टी बोला गया है। लोटस के जो सीड्स होते हैं वो वाटर के, ये तो है ही एक्वेटिक प्लांट होता है ये, तो वाटर के थ्रू ये अपने सीड्स को डिस्पर्स करता है। नेक्स्ट बोला गया है कि seeds are disperse through animals और वो है आर। तो आर यहाँ पे यूरेना दिया गया है जिसके सीड्स एनिमल्स के थ्रू डिस्पर्स किए जाते हैं, एंड आर यहाँ पे हिप्टाच दिया गया है विच इज इनकरेक्ट। हिप्टाच के जो सीड्स होते हैं या तो विंड से करते हैं या फिर वाटर से डिस्पर्स करते हैं, एनिमल्स इनको नहीं करते, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। यहाँ पे इनकरेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।